Hello dear friend, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को प्रेगनेंसी कंसीव करने के दो ऐसे लक्षणों के बारे में बताऊंगी जो कि महिलाओं को गर्भ धारण करने के 24 से 48 घंटे में ही दिखना शुरू हो जाते हैं। जब आप कंसीव कर लेते हैं, जब आपका गर्भ धारण सक्सेसफुल हो जाता है तो आपके शरीर में बहुत सारे बदलाव आने लगते हैं और ये सारे बदलाव आपकी बॉडी आपको इंडिकेट करने लगते हैं, जिसको कि हम प्रेगनेंसी symptoms बोलते हैं। वैसे तो प्रेगनेंसी के कई सारे साइन एंड symptoms होते हैं, लेकिन उनमें से ज़्यादातर सिम्टम महिलाओं को प्रेगनेंसी कंसीव करने के तीन हफ्ते के बाद में या एक महीने के बाद में महसूस होना शुरू होते हैं। लेकिन कुछ ऐसे Early pregnancy symptom हैं जो कि महिलाओं को प्रेगनेंसी कंसीव करने के एक से दो दिन में ही महसूस होना शुरू हो जाते हैं और ये लक्षण हंड्रेड परसेंट ये कंफर्म बताते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं। लगभग अस्सी परसेंट महिलाओं को कंसीव करने के चौबीस से अड़तालीस घंटे के बाद ही implantation cramp और इम्प्लांटेशन स्पॉटिंग महसूस ज़रूर होते हैं। लेकिन समझने वाली बात यह है कि ज़्यादातर महिलाओं को implantation cramp और इम्प्लांटेशन स्पॉटिंग को पहचाना नहीं आता है। तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाले हूँ कि आप इन दोनों लक्षणों को बारीकी से कैसे पहचान सकते हैं। अगर आप इसे ध्यान से पहचान लेते हैं तो आप आसानी से प्रेगनेंसी कंसीव करने के एक से दो दिन के अंदर ही पता कर सकते हैं कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है या नहीं। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ये implantation cramp और इम्प्लांटेशन स्पॉटिंग कैसे होती है। जो फर्टिलाइज एग गर्भाशय की दीवार पर चिपकता है, जब फर्टिलाइज अंडा फैलोपियन ट्यूब से होते हुए गर्भाशय में जाता है और गर्भाशय की लाइनिंग पर चिपकता है, तो इस प्रोसेस के दौरान गर्भवती महिला की कुछ ब्लड वेसल्स को नुकसान पहुंचता है, वो टूट जाती है या फट जाती है, जिस वजह से ब्लीडिंग होती है और इसी को हम implantation bleeding कहते हैं। तो आप कैसे पहचानोगी कि ये जो स्पॉटिंग हुई है ये इम्प्लांटेशन स्पॉटिंग हुई है या फिर आपको पीरियड आ गई है? क्योंकि कई महिलाएं इम्प्लांटेशन स्पॉटिंग को ही पीरियड समझकर इग्नोर कर देती हैं। उनको लगता है कि पीरियड आने वाला है, शायद इसीलिए स्पॉटिंग हो रही है। लेकिन फ्रेंड्स, पीरियड और इम्प्लांटेशन स्पॉटिंग में काफ़ी डिफरेंसेस होते हैं। जब आपके पीरियड शुरू होंगे तो वो पहले कम से शुरू होगा और उसके बाद में तीन चार दिन तक आपको प्रॉपर ब्लीडिंग होती है। लेकिन इम्प्लांटेशन स्पॉटिंग आपको केवल बूंदों के रूप में ही होगी, बहुत ही लाइट स्पॉटिंग होती है और ये स्पॉटिंग कम से कम कुछ घंटे या फिर ज़्यादा से ज़्यादा एक या फिर दो दिन तक रहती है। इम्प्लांटेशन स्पॉटिंग का जो ब्लड होता है वो पिंकिश होता है या फिर ब्राउनिश कलर का स्पॉटिंग होती है और इस स्पॉटिंग में आपको थोड़ा थोड़ा सा चिपचिपा सा भी आपको महसूस हो सकता है, क्योंकि इम्प्लांटेशन ब्लड का ब्लड जो है वो आपके म्यूकस से मिलकर थोड़ा थोड़ा चिपचिपा हो जाता है।
तो इस तरह का इम्प्लांटेशन स्पॉटिंग अगर आपको नज़र आई है तो इसका मतलब यही है कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है। अब हम जानते हैं implantation cramp के बारे में। implantation bleeding में जो क्रैम्प होते हैं, जो पेन होता है, ये पेन महिलाओं को लोअर एब्डोमेन, लोअर बैक और पेल्विक एरिया में महसूस हो सकता है। रिसर्च के मुताबिक ज़्यादातर महिलाओं को implantation cramp बॉडी के सेंटर वाले पार्ट में फील होता है, यानी कि नाभि के नीचे ज़्यादातर महिलाओं को implantation cramp महसूस होता है। ये क्रैम्प आपको चुभन जैसा महसूस होगा, जैसे कि आपको ऐसा लगेगा कि आपके यूट्रस में कुछ चुभ रहा है। और ये जो दर्द होता है ये काफ़ी माइल्ड होता है, कुछ महिलाओं को तो फील भी नहीं होता है। तो अगर आपको भी ओव्यूलेशन पीरियड में रिलेशन बनाने के बाद में वीडियो में बताए अनुसार स्पॉटिंग या फिर क्रैम्प महसूस हुए हैं तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपने गर्भधारण कर लिया है। तो आई होपफुली मेरा आज का वीडियो है वो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहेगा। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।